चार घंटे हो गए भाई, पढ़ाई कर ले अब।
एक मिनट यार, बस थोड़ा देर थोड़ी देर और खेल लूँ फिर पढ़ लूँ।
ये बात तू दस बार बोल चुका है।
एक बार बस एक गेम खेल लूँ बस पक्का एक गेम खेल रहा हूँ फिर पढ़ लूँगा पक्का।
यही दिक्कत है पता है Video Games खेलने की। जैसे हम बोलते हैं यार कि अगर मान लो मैं दिन में भाई बारह घंटे पढ़ाई कर रहा हूँ, कोई स्टूडेंट है बारह घंटे पढ़ाई कर रहा है, अब उसके बाद अगर वो आधे घंटे गेम खेले तो क्या दिक्कत है यार रिफ्रेश होने के लिए। देखो बात यह है कि आइडियल वर्ल्ड में ना ये सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, अगर तुम एक्चुअल में ऐसा कर पा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं भाई, तुम बारह घंटे पढ़ाई कर रहे हो, आधा घंटा आधा घंटा एग्जैक्टली खेल रहे हो गेम, रिफ्रेश करने के लिए खेल लो। पर वो होता क्या, वो आधा घंटा कभी होता नहीं है, वो आधा घंटा चालीस मिनट, पचास मिनट, साठ मिनट, फिर दो घंटे बन जाता है, फिर उसके बाद हम लेट सोते हैं या फिर हमारा पढ़ाई में मन नहीं लगता, है ना। तो देखो समझना पड़ेगा, वीडियो गेम का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि खेल किस तरह से सकते हो, किस तरह से नहीं खेल सकते हो, और क्यों अवॉइड करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए ना। अगर तुम स्पेशली किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जैसे JEE या NEET, है ना, या फिर तुम्हारे एग्जाम्स आ रहे हैं। देखो क्या होता है कि जो वीडियो गेम खेलना है ना वो एक बहुत ही हाई dopamine एक्टिविटी है ना। हाई dopamine मतलब क्योंकि इसमें इतने सारे चैलेंजेस होते हैं, लेवल होते हैं ना, <laughs> मजा आता है ना। मैं बचपन में भाई घंटों घंटों मारियो कॉन्ट्रा खेलता था जब छोटा था, फिर जीटीए खेलने लगा, GTA Vice City, San Andreas खत्म कर डाले, मतलब दिन में मैं लिटरली सात सात आठ आठ घंटे खेलता था। ये टेंथ क्लास तक की कहानी है, उसके बाद फिर पढ़ाई करिए ना, टेंथ क्लास तक खूब खेलेंगे मैं ना। देखो होता क्या है कि जब गेम खेल रहे होते हैं ना तो मम्मी पापा आके बोलते रहते थे बंद कर दे, बंद कर दे, पढ़ाई कर ले, ये कर ले, बस थोड़ी देर और खेलना है। और एक्चुअल में जब हम बोलते हैं ना थोड़ी देर खेलना है तो हम ये सोचते हैं पंद्रह मिनट खेल के बंद कर देंगे यार, पंद्रह मिनट और खेलते हैं उसके बाद बंद कर देंगे, पर वो होता नहीं, वो घंटे निकल जाते हैं, तीन तीन चार चार घंटे निकल जाते हैं। कॉलेज में गेमिंग करते थे भाई, रात रात भर गेमिंग करते थे। तुम पूरे दिन भर अच्छे से सो जाओ, फिर सुबह उठा के किताब उठा के पढ़ाई करते नींद आने लगती है। पर अगर तुम पूरे दिन नहीं सोए, रात में अगर तुम गेम खेलो तो पूरे रात गेम खेल सकते हो भाई, पर नींद नहीं आती। तो ये चीज समझना जरूरी है कि गेम बहुत ज्यादा एंटरटेनमेंट देता है, it is a very high dopamine activity. तो होता क्या है, जब तुम उसको खेल रहे हो ना, जब तुम्हें इतना मजा मिल रहा है, तुम्हारे दिमाग को इतना एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट मिल रहा है, तो तुम्हारा जो dopamine का रेफरेंस लेवल है वो बहुत हाई हो जाता है। मतलब dopamine ही वो है जो हमें चीजों के लिए मोटिवेट करता है। तो अब जब तुम पढ़ाई करने बैठते हो ना, तो पढ़ाई यार इसके सामने बोरिंग हो जाती है, अनलेस अंटिल तुम्हें किसी एक सब्जेक्ट में हद से ज्यादा इंटरेस्ट हो। वो एक आध सब्जेक्ट में हो सकता है, हर सब्जेक्ट में नहीं हो सकता, है ना। तो होता क्या है, जब तुम पढ़ने बैठो, केमिस्ट्री पढ़ ली या फिर तुम कुछ और उठा के पढ़ रहे हो, तो यार अब तुम्हें उतना dopamine मिल ही नहीं रहा, उतना मजा ही नहीं आ रहा, मोटिवेशन ही नहीं आ रहा पढ़ने का, तुम्हारा दिमाग इधर उधर भागेगा, तुम नहीं पढ़ पाओगे, है ना। तो ये चीज समझो, इसलिए गेम्स या फिर कोई भी हाई dopamine एक्टिविटी हमें अवॉइड करना जरूरी है अपनी प्रिपरेशन के दौरान, क्योंकि जब हम पढ़ाई करते हैं ना, ताकि फिर हमारा रेफरेंस लेवल बहुत डाउन रहेगा, फिर हमें पढ़ने में मजा आ रहा होगा, और फिर जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हमें क्वेश्चन सॉल्व करके dopamine मिलेगा ना, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना। इसके अलावा जो लोग प्रॉपर dopamine का कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं, कई लोगों को समझ में नहीं आएगा, तो मैं एक डिटेल्ड वीडियो की लिंक डाल रहा हूं, उसमें मैंने पांच मिनट में पूरा समझा रखा है, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो वीडियो गेम भी नहीं खेलते पर मान लो उनका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, तो इस, इस एक चीज को समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है ना। चलो भाई, बाय बाय।